आपने सपना समाने देखे, आज मैं आपको पट्टी पलटना बताऊंगी कि ऐसे ही डोरी पलटते हैं, जब फूटों में गाउन में बारी अपन तो इस तरह से ही पलटी जाती है और पटी में ब्लाउज में बेक डिजाइन्स भटाम इसने में इतनी चोडी पटी लिए है तो मैंने दो इंच की पटी लिए है और इसमें आदा इंच की सिलाई लगाई है और मैं एक इंच का इसको कंप्लिट लखूगी तो देखें आप मैंने क्या कर रही हूं, जैसे कि अब मैंने इधर से देखें, यहां से सुई ले लिया, अब इसमें यहां पर तीन चार मेरी टीप लगा लिए, उसी टीप के अंदर से मैंने ये सुई निकाल लिए, इस सुई को मैं उल्टा डाल दूंगी, उल्टा डाल आप देखें, इस तरह से मैं चलती जाओंगी और फिर नाड़ी की तरह में चलती जाओंगी फिर अपने को ये खीचना है, देखें एसे मैं पूरा ये सुई भार निकाल लिए, इस धागे को मैंने अंगली में लपेट लिया, अब देखें, मैं यहां से यहां से इसको ऐस तरह से ठीक कर दूंगी, ये डोरी पतली हो या मोटी हो इस तरह से निकलती है, अब देखें, मैं यहां से इसको ऐसे खीचती जाओंगी, ऐसे खीचती जाओंगी, देखें, इस तरह से, मेरी उंगली में धागा है, उसको मैं फ्रेस कर रही हूं, और इसको यहां से ठीक कर जा रही हूं देखिए अब यह पूरा ऐसे ऐसे निकल जाएगा देखिए इस आप बहुत अच्छा से गेख सकते हैं इसको ऐसे कर दूंगी अब यहां पे में मसीन फसादूंगी मसीन फसाने के बाद में इसको अब यहां पे में मसीन फसादूंगी अब देखिए मैं इस तरह से करती जाओंगी ऐसे ऐसे मुझे इसी रिजाइंस के उपर देखिए मुझे इस तरह से करना है बहुत अच्छे से लेना है ऐसे कर दिया मैंने फिर मैंने ऐसे कर दिया बिलाओज के उपर लगा दोंगी बिलाओज के उपर लगा करके मैं ऐसे माला लेती जाओंगी देखिए इस तरह से ऐसे ऐसे माला बनाती जाओंगी आप देख सकते हैं ऐसे देखा आपने ऐसे देखा इस तरह से बन जाएगा अब फिस रुटो है कि मजद से फिन करना है इसकोने को느िए पर इसकोने पर उनकोने पर और फिर यहां पर मोटी लगा ना एतर इस या जाएका दिखो इस तरह से आज अ जायेगा यह ऐसे इस तरह से इखटा हो करका पर जिलेकर में उनक्लाए नियर को पूरे में और बैक ता तो आप बहुत अच्छी तरीके से इसको बना लोगें के इन्वास लगाने के बाद रिजाइन्स बनेगे थेंक्यू गाइस